वाट्सपनिंग गाइस तो कैसे हैं सभी लोग तो आपने पिछले चार वीडियोस में पता कर लिया है कि जो आइरेन के टूल्स है वो कितने ब्लॉक्स या तो तोर सकते हैं या तो तो तिल कर सकते हैं आज की वीडियो में हम लास्ट वाला टूल जो की है आइरेन स्वोर्ड उसके बार में पता करेंगे और देखेंगे कि ये आइरेन स्वोर्ड कितने मॉंस्टर्स को या कितने जॉंबी को मार सकता है मैं एक्षिली स्वाइप काउंट ने करूंगा क्योंकि उसमें तो बहुत स्वाइप करेंगे और हमें पता नहीं चलेगा हम कितने मॉंस्टर्स को मारे हैं तो मैं मॉंस्टर्स काउंट करूंगा मॉंस्टर्स को बोल रहो है मॉब देना मैंकराफ में सो लेट स्टार्ट ओके ठीक है अगर आप लोग सोच रहोंगा यह मैं कहां आ गया शुरू- स्केलेट उसे माप्रिवा रहे हैं तो इससे क्त Whenever कितने मॉब्स को मारा है एक सिर्दव नहीं सारे मॉब्स को फेर हैं तो हम यह मॉन्झ को अन्च एक मॉब को मार सकता हैं तो मैं मार नहीं कीवयर ठास करें क्वे पूंगर स्टार्ट करते हैं मैं शुरू-शूड मीया और बहुत सारे यहां पर आगे हैं तो मैं एक एक करके काउंट करूंगा और देखते हैं हमारा आयरन स्वर्ड कितने मॉब्स को मारा है तो गाइस हमारा स्वर्ड टूर चुका है और हमने 62 अना हाफ स्केलेटन्स को मारा है स्केलेटन्स सारे मॉब्स को मार सकते हैं सारे मॉब्स को मार सकते हैं सारे मॉब्स का हेल्थ सेम होता है फोर स्वर्ड में मर जाते हैं वह विचिस इन केस अफ आयरन स्वर्ड अगर इससे भी बड़ा स्वर्ड है जैसे की गोल्ड या दामें या नेधर राइट उसके स्वर् 50 एन इसका अनिमल इसका मॉब किलिंग है 62.5 तो 62.5 मॉब्स को अगर आपने मारा है तो इसका मटलब आपका स्वोर्ड कभी भी टूर सकता है और आपको नया बना लेना चाहिए तो I hope आप लोगको आज के वीडियो में पता चल गया होगा एक iron sword कितना long lasting है तो अगर हम 62.5 को 4 से multiply करेंगे क्योंकि मैंने अबसर्ब किया 4 swipes में वो skeleton मर रहा था every skeleton जो भी spawn हो रहा था तो अगर हम उसको 4 से multiply करेंगे तो 250 के आसपास आएगा तो अगर round figure करेंगे तो 250 swipes है in total तो अगर आपको लोगको आज के वीडियो informative लगा तो like देना नहीं होतो subscribe करना और अपने friends से share करना मत बुलना इस पर सही बुला और देखते हैं एक और एक अगर मैं इस वाली वीडियो में बता दो तो suspense क्या रहेगा है तो मिलते अगले वीडियो में तब तक खिले कीव स्माइलिंग, stay safe and bye bye झाल झाल झाल